तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ साबूदाने का ये बहुत ही क्रिस्पी और तुरंत बनने वाला नाश्ता। आप चाहे व्रत में बनाइए, नवरात्रि में, या फिर ऐसे भी बना करके खाइए। एक बार तैयार करेंगे, आप इसे महीनों स्टोर करके रखिएगा और बना करके खाइएगा। इतना टेस्टी हमेशा बनाओगे। तो देर किस बात की, शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने एक कप साबूदाना। इस एक कप साबूदाने से ही बहुत सारा नाश्ता बन करके तैयार हो जाएगा। सबसे पहले कपड़े में इसे अच्छे से पोंछ दीजिए, फिर मिक्सर जार में डाल करके इन्हें हमें पीस लेना है। बिना गर्म किए ही ये पीस जाएगा। सूजी की तरह हमें इसे पीस करके तैयार करना है। बहुत ज़्यादा महीन आटे की तरह नहीं करना है। सूजी के फॉर्म में इसे हमें पीसना है। तो बिना सुखाए, बिना भुने भी ये अच्छे से पीस जाएगा। अब इसके अंदर डाल देंगे आलू। तो एक कच्चा आलू बड़े साइज़ का काट करके धो करके मैंने पानी में छोड़ा हुआ था ताकि काला ना पड़े। अब साबूदाने के आटे के अंदर डाल लेंगे आलू को और एक चम्मच दही डाल लेंगे। इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और फर्मेंटेशन भी जल्दी हो जाएगा। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन्हें पीस लेना है। पीसते हुए दिक्कत हो तो थोड़ा पानी और डाल लेंगे। अभी एक बाउल में इन्हें मैंने शिफ्ट कर लिया है और मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डाल करके और खंगाल करके इसमें डाल लेंगे ताकि जो भी सटा हुआ है इसके अंदर आ जाए। और पानी की ज़रूरत भी है थोड़ी सी और इन्हें अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से स्पून से या फिर हाथ से अच्छे से इन्हें मिक्स कर लें। अब क्या करेंगे, इस पर ढक्कन लगा करके कम से कम एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। साबूदाना पिसा हुआ है तो एक घंटा इनफ है, अच्छे से फूल जाएगा। फिर इसकी जो हम बनाएँगे रेसिपी बहुत अच्छा बनेगा। एक घंटे के बाद में ये फूल गया है, आप देख सकते हैं, हाथ से मैं दिखा रही हूँ, एकदम टाइट हो गया है। इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा पानी और अच्छे से इन्हें मिक्स करना, फेंटना है। फेंटने में कंजूसी नहीं करना है। पाँच से छः मिनट, सात मिनट तक पानी डाल करके इसका हल्का सा एक एक चम्मच दो बार मैंने डाला है। तो इस तरीके से बैलेंस कर ले ताकि हम इसके पकौड़े बढ़िया जो बनाए वो डाल सके। और अच्छे से इन्हें फेंटना है। इसका कलर फेंटते फेंटते चेंज हो जाएगा, बहुत ही हल्का हो जाएगा। इस तरीके से तोड़ करके बड़ी इसकी देख ले तो बिल्कुल परफेक्ट है। इसी तरीके से हमें इसे तैयार करना है। इसके अंदर कुछ मसाले डालते हैं। आधा चम्मच जीरा और बारीक कटी हुई हरी मिर्च स्वाद के अनुसार, या फिर कूट के भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने अदरक को कूट करके डाला है, महीन कूट लीजिए। और डाला है बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता। और डालेंगे सेंधा नमक। व्रत के लिए बना रहे हैं तो सेंधा नमक डालिए, और व्रत में नहीं खाना ऐसे बना रहे हैं तो आप नॉर्मल नमक डाल सकते हैं। और थोड़ी सी अजवाइन भी मैंने मसल करके डाली। इन सारे चीज़ों को मिक्स कर देंगे। आप ऐसे बना करके खा रहे हो तो इसमें ढेर सारा प्याज भी डाल करके बनाइए, बहुत टेस्टी बनेगा।
तो व्रत के लिए मैं फ़िलहाल बना रही हूँ तो मैंने सेना नमक डाला है और बहुत सारे मसाले नहीं डाले हैं। अब व्रत में जो भी मसाले खाते हैं उसे डाल करके इसे तैयार कर लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर तेल गर्म होने के लिए मैंने डाला है। तेल बहुत अच्छे से गर्म हो गया, बहुत ज़्यादा हीट आ गया तेल में, तो इसलिए मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। अब हाथ को गीला करेंगे और नींबू के आकार की जो इसमें पकौड़े हैं वो डाल देंगे और थोड़ी देर हम चलाएंगे नहीं। जब पकौड़े डल जाए, थोड़ा सा टेम्परेचर कम हो जाए, फिर गैस का फ्लेम फास्ट कर दीजिएगा। इसे फास्ट फ्लेम पर ही हम बनाएंगे, स्लो कर देंगे तो ये आपस में चिपकने लगेगा और अच्छा नहीं बनेगा। तो फास्ट फ्लेम ही रखिए जब साबूदाने और आलू का पकौड़ा इस तरीके से बनाते हैं तो। sabudana vada तो हम हमेशा बनाते हैं बिना पीसे हुए। एक बार इस तरीके से बना करके देखिए। आप एक बार इस मिक्सचर को तैयार करके रखेंगे साबूदाने को पीस करके, तो पूरे महीने या फिर पूरा जितना दिन व्रत होता है, नौ दिन दस दिन का, उतने दिन आप बना सकती हो। और उलटते पलटते हुए इन्हें इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कीजिए और फिर हम निकाल लेंगे। फिलहाल मैं ऑब्जर्विंग पेपर लगाना भूल गई, आप ज़रूर नीचे पेपर लगा लीजिए, जो एक्स्ट्रा तेल है वो सोख कर लेगा। और फिर बचे हुए को मैं इस तरीके से डाल रही हूँ। दूसरा बैच भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। पाँच मिनट में फ्राई होकर के तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बस ध्यान इतना ही देना है कि थोड़ी देर इसे चलाइए नहीं, पलटा नहीं लगाइए। थोड़ी देर ये पक जाए, दिखने लगे कि पक गया, फिर पलटा लगाइए और इस तरीके से फ्राई करके निकाल लीजिए। तो मैंने दो बैच फ्राई करके निकाल लिया है। अभी मैंने ऑब्जर्विंग पेपर नीचे लगा दिया है, जो एक्स्ट्रा तेल है वो सारा सोख कर लेगा। तो इस तरीके से बिना झंझट, बिना किसी मेहनत का साबूदाने का बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना करके आप तैयार कर लेंगे। व्रत में मीठा खाते खाते हम थक जाते हैं। अगर आप नमक खाते हैं तो इस तरीके से इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें, फलाहारी नाश्ता। और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं दूसरी रेसिपी के साथ। Bye bye.